हरे कृष्णा। अपने आज के एपिसोड में मैं आपको भगवान श्री कृष्ण की कुछ ऐसे भगवान श्री कृष्ण के द्वारा कुछ करे गए ऐसे लोगों का उद्धार बताऊंगी, जैसे कि मतलब भगवान श्री कृष्ण के साथ जो भी जुड़ता है, Srimad Bhagavatam में यही इसी बात पर ही जोर दिया गया है कि भगवान श्री कृष्ण के साथ जो जिस भी भाव के साथ जुड़ता है, चाहे वो प्रेम का भाव हो चाहे वो उनसे बैर का भाव हो, उसका उद्धार निश्चित होता है। तो जब भगवान से जो लोग प्रेम करते थे उनको भगवान जब इस पृथ्वी से भगवान गए थे तो उन सबको स्वधाम लेकर गए थे अपने साथ। और उसी प्रकार से भगवान श्री कृष्ण जब इस पृथ्वी पर रह रहे थे तो उनसे जो लोग बैर करते थे भगवान ने उनको भी उनका वध करके भी उनका उद्धार ही करा था और उनको भी मोक्ष की ही प्राप्ति हुई थी। तो आ, क्योंकि मेरा आ, जो मोटिव है वो आ, उन कहानियों तक को आप तक पहुंचाना है जिनके बारे में हम ज़्यादा जानते नहीं हैं। तो आज के एपिसोड के अंदर मैं आपको बहुत ही छोटी छोटी just to give you information कि मतलब आ, भगवान ने ये ये काम भी करे थे। तो आज का जो मेरा आ, जो वीडियो है इस पर मैं जोर देने वाली हूँ, जिसके अंदर भगवान के दो तीन जो छोटे छोटे उद्धार उन्होंने और भी करे थे जिनके नाम हम लोगों को नहीं पता, मैं आज आपको उनके बारे में बता रही हूँ। तो आ, मैं शुरू करती हूँ। जैसे पहले मैं आपको Balram ji का बताना चाहती हूँ थोड़ा सा, Balram ji के बाद फिर मैं भगवान श्री कृष्ण पर आऊँगी। Balram ji की व्रज यात्रा में नंद बाबा आदि स्वजनों से मिलने की इच्छा हुई तो वे व्रज चले गए। वहाँ सबसे मिलकर बहुत आनंदित हुए। एक दिन समस्त गोपियों के साथ jal kridha करने की इच्छा से उन्होंने yamunaji में को पुकारा, परंतु yamunaji ने उनकी आज्ञा नहीं मानी। तब Balram ji ने क्रोधवश अपने Hal की नोक से उसे खींचा। तब yamunaji भयभीत होकर उनसे माफ़ी मांगने लगी। वह वहाँ पर उस समय वहाँ पर प्रकट हो गई। तब Balram ji ने गोपियों के साथ जल क्रीड़ा की थी। तो yamunaji अब भी Balram ji के खींचे हुए मार्ग से ही बहती हैं। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा कि जो yamunaji हैं वो आज भी Balram ji ने जिस प्रकार से उनको खींचा था अपने Hal से, वही उनका आज भी उनका वही रास्ता है, उसी रास्ते पर वो बहती हैं। इसी प्रकार जो करुष देश का एक अज्ञानी राजा Pondrak था, Pondrak अपने को वासुदेव कहता था, मतलब Pondrak जो था अपने आप को भगवान श्री कृष्ण ही मानता था। वह समस्त प्रजा को यही कहता था कि वह ही वासुदेव है। एक बार उसने भगवान श्री कृष्ण के पास संदेशा भिजवाकर यह बात कही कि मैं भगवान हूँ। तब भगवान श्री कृष्ण की तरह ही वह भगवान श्री कृष्ण की तरह ही नकली कौस्तुभमणि, पीताम्बर, वनमाला और श्री वत्स का चिन्ह धारण करता था। भगवान ने युद्ध में उसे व उसका साथ देने वाले काशी के राजा का भी अपने सिर अपने चक्र से सिर काट डाला। तब kashiraj का पुत्र sudakshina ने भगवान शंकर की पूजा कर उन्हें प्रसन्न करके एक अनुष्ठान करवाया जिसमें अग्नि को मूर्तिमान होकर प्रकट होना पड़ा। वह बहुत ही भयंकर था। उसने द्वारका जाकर सब तरफ अपनी आंख फैला दी। तब भगवान श्री कृष्ण ने द्वारका वासियों का भला करने के लिए अपने सुदर्शन चक्र से उसकी शक्ति खत्म कर दी। वह अग्नि वहाँ से लौटकर काशी आ गई और वहाँ आकर उसने sudakshina को भी जलाकर भस्म कर दिया। वही sudakshina जिसने अग्नि को प्रकट करके भगवान श्री कृष्ण को मारने के लिए भेजा था, वो जो अग्नि थी वापस काशी जाकर sudakshina को ही उसने भस्म कर दिया। इस प्रकार भगवान ने Pondrak का, kashiraj का और sudakshina का उद्धार करा। इसी प्रकार से एक Dwivid करके एक वानर था, भगवान श्री कृष्ण ने उसका भी उद्धार करा था। मैं आपको अभी वो बता रही हूँ। राजा परीक्षित ने पूछा, भगवान Balram ji सर्वशक्तिमान एवं सृष्टि प्रलय की सीमा से परे हैं। उन्होंने और भी जो अद्भुत कर, का कर्म करें, मैं वह सब भी सुनना चाहता हूँ। तो श्री शुकदेव जी कहते हैं, राजा परीक्षित, Dwivid नाम का एक वानर था, वह भौमासुर का सखा, सुग्रीव का मंत्री था। जब उसने सुना कि भगवान श्री कृष्ण ने भौमासुर को मार डाला है, तब वह बड़े बड़े नगरों और ग्रामों को जलाने लगा। वह ज़्यादातर यह कार्य अनर्थ देश में ही करता था, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण वहीं निवास करते थे। उस वानर में दस हजार हाथियों का बल था। कभी वह दुष्ट समुद्र में खड़ा होकर इतना जल उछालता कि समुद्र तट पर बसे नगर डूब जाते, तो कभी ऋषियों के हवनों को दूषित कर देता था। वह स्त्रियों व पुरुषों को पहाड़ों की घाटियों में ले जाकर बंद कर देता था। एक दिन वह दुष्ट वानर रैवतक पर्वत पर गया। वहाँ उसने देखा कि Balram ji सुंदर सुंदर स्त्रियों के झुंड में विराजमान हैं। वह वहाँ आकर उन युवतियों की अवहेलना करने लगा। यह देख Balram ji क्रोधित हो गए। उन्होंने अपना Hal मूसल, जो Balram ji का अस्त्र है, उसको उठाया। दोनों के बीच बड़ा घमासान युद्ध हुआ। Balram ji ने उस घमंडी वानर को मार गिराया। उस समय सभी पुरजन परिजन भगवान बलराम की प्रशंसा करने लगे। तो इस प्रकार जो Balram ji थे उनके द्वारा Dwivid का भी उद्धार करा गया। अब मैं आपको बता रही हूँ कि कौरवों पर Balram ji का कोप कैसे हुआ कि और साथ में सांब का विवाह। सांब कौन था, मैंने आपको पहले बताया हुआ है। भगवान श्री कृष्ण और जामवती के जो पुत्र थे उनका नाम सांब था। तो सांब की कहानी एक दो और भी आएंगी, क्योंकि सांब मैंने आपको पहले बताया, सांब को ही ऋषियों ने शाप दिया था। तो सांब जो था उन वो कौन थे, उनकी लाइफ कैसी थी, इसलिए हमारे को थोड़ा सा ये जानना भी ज़रूरी है।
श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, जामवंती नंदन सांब मतलब भगवान श्री कृष्ण जामवंती के जो पुत्र सांब थे, अकेले ही बड़े, बहुत बड़े बड़े वीरों पर विजय प्राप्त करने वाले थे। वे स्वयंवर में दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा को हर लाए थे। इससे कौरवों को बड़ा क्रोध आया। उन्होंने स्वयंवर में आए सांब को बंदी बना लिया। उन कौरवों ने सांब को एक साथ घेर लिया। वो सांब के युद्ध में छोड़े गए तीरों, धनुष और चार घोड़ों को भी मार गिराया। इसके बाद kaurav सांब अपनी पुत्री लक्ष्मणा को लेकर Hastinapur लौट आए। यह समाचार Naradji ने यदुवंशियों को जाकर सुनाया। उन्हें यह जान बहुत क्रोध आया। वह वे अप, वे सब महाराज उग्रसेन उग्रसेन कौन थे? कंस के पिता। उग्रसेन की आज्ञा से कौरवों पर चढ़ाई करने की तैयारी करने लगे। किंतु Balram ji ने कौरवों से संबंध होने के कारण उनसे लड़ाई झगड़े को ठीक ना समझा। इसलिए Balram ji स्वयं रथ पर सवार हो Hastinapur गए। उसके साथ, उनके साथ कुछ ब्राह्मण और यदुवंश के कुछ बड़े बूढ़े भी गए। Hastinapur पहुंचकर वे नगर के बाहर एक उपवन में गए। उन्होंने यह, उन्होंने यह जानने के लिए कि kaurav क्या चाहते हैं, उद्धव जी को धृतराष्ट्र के पास भेजा। जब कौरवों को पता चला कि उनके हितैषी Balram ji नगर में पधारे हैं, तब वे सब उनका सत्कार करने नगर के बाहर गए। तब Balram ji ने उनसे महाराज उग्रसेन का यह संदेशा कहा कि वे सांब और लक्ष्मणा को वापस भेज दें। यह बात सुनकर कुरुवंशी क्रोध से तिलमिला उठे। उन्होंने Balram ji व समस्त यदुवंश का बड़ा अनादर किया और अपशब्द कहे और वे Hastinapur लौट गए। उस समय Balram ji का चेहरा क्रोध से तिलमिला उठा। उन्होंने सोचा आ, ये kaurav बहुत घमंडी हो गए हैं, इनका घमंड चूर करना पड़ेगा। वे उन भगवान श्री कृष्ण का अनादर कर रहे हैं जो समस्त जगत के पालन हारे हैं। यह सोच Balram ji अपना हल लेकर खड़े हो गए। आ, उन्होंने उसकी नोक से बार बार चोट करके Hastinapur को उखाड़ लिया और उसे डुबाने के लिए बड़े क्रोध से गंगा जी की ओर खींचने लगे। हल से खींचने पर Hastinapur इस प्रकार कांपने लगा मानो जल में कोई नाव डगमगा रही हो। उस समय kaurav घबरा गए। वे हाथ जोड़कर Balram ji के पास गए व कुटुंब सहित उनके शरण में जाकर माफ़ी मांगी। दुर्योधन ने खुशी से अपनी पुत्री लक्ष्मणा को सांब के साथ विदा कर दिया। वे बहुत बहुत कुछ दहेज भी उसके साथ भेजा। अब Balram ji द्वारकापुरी पहुँचे और सारा वृतांत वृतांत कह सुनाया। परीक्षित, यह Hastinapur आज भी दक्षिण की ओर ऊंचा और गंगा जी की ओर झुका हुआ है। इस प्रकार यह Balram ji की ताकत व पराक्रम की सूचना दे रहा है। तो इस प्रकार आज का जो एपिसोड था इसके अंदर Balram ji का और कृष्ण भगवान का किस प्रकार से उनका साहस था और वो किस प्रकार से और कार्य उन्होंने करे, आज मैंने आपको ये सब बताया है। उम्मीद करती हूँ कि आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। और अब समय है विष्णु कोश का। आज विष्णु कोश में मैं आपको 28 प्रकार के नरकों के नाम बता रही हूँ। वैसे तो इसकी मैंने पूरी वीडियो बनाई है और इन नरकों में क्या-क्या जो इंसान है उसको क्या-क्या दुख भोगने पड़ते हैं वो सब भी मैं अपने उस एपिसोड में बता चुकी थी, बट आज आपको सिर्फ मैं उन 28 प्रकार के नरकों के नाम बता रही हूँ। जैसे कि पहला नरक है तामिस्त्र नरक, उसके बाद अंध तामिस्त्र, फिर रौरव, फिर उसके बाद कुंभीपाक, कालसूत्र, असिपत्र वन, सूकरमुख, अंधकूप, कृमि भोजन, संदश, तप्त सुरमी, वज्र कष्ट कंट कलाल मली, इसका नाम दोबारा से मैं बोल रही हूँ, वज्र कंट कशाल मली, वैतरणी नदी, पुयोद समुद्र, प्राणरोध नरक, वैशस, लालाभक्ष, सार मेड़ायन, आधार शून्य अविचिमान, अयम पान, शार करदम, रक्षोगण भोजन, शूल प्रोत, दंद शूक, अवट निरोधन, पर्यावर्तन और अंत वाला है सूची मुख। तो ये जो है Srimad Bhagavatam में 28 प्रकार के नरकों का वर्णन है, जिनके नाम आज मैंने आपसे शेयर करे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अपने नेक्स्ट एपिसोड में दोबारा आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए हरे कृष्णा।